अब देखो ODE में हमारा कितना सिलेबस हो गया। फर्स्ट यूनिट में हमने इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम कर ली, इक्विवेलेंट इंटीग्रल इक्वेशन कर लिया, एप्सिलॉन अप्रोक्सीमेट सोल्यूशन हो गया, हमने ये वाली थ्योरम भी कर ली, कोशी पियानो एग्जिस्टेंस थ्योरम भी कर ली, ठीक है। अब हम करेंगे uniqueness of solution, Lipschitz condition, और ये तीन टॉपिक रह गए इसके, ये भी जल्दी से हो जाएंगे, ठीक है। अब देखो करते हैं। अभी तक हमने ये वाली बात पढ़ ली। पहले तो हमने देखा कि किसी भी इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम का एप्सिलॉन अप्रोक्सीमेट सोल्यूशन कब एग्जिस्ट करेगा, फिर हमने सोल्यूशन के एग्जिस्टेंस की बात भी पढ़ ली, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि यूनिकनेस ऑफ सोल्यूशन, कि हम कैसे पता करेंगे कि किसी डिफरेंशियल इक्वेशन का यूनिक सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहा है या एक से ज़्यादा सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम, हम यूज़ करेंगे Lipschitz condition का, ठीक है। अब देखो यूनिकनेस ऑफ सोल्यूशन, हम ऐसे एग्जाम्पल देख चुके हैं, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको एक एग्जाम्पल बताया था जिसके एक से ज़्यादा सोल्यूशन एग्जिस्ट कर रहे थे, ठीक है। पर अब हमें बताना है कि किसी भी इक्वेशन, डिफरेंशियल इक्वेशन के यूनिक सोल्यूशन कब एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो उसके लिए हमारे पास आई Lipschitz condition. अब Lipschitz condition क्या है, देखो ये जो Lipschitz condition वाला कॉन्सेप्ट है ये नेट के एग्जाम में भी बहुत यूज़ होगा, इससे नेट के भी काफ़ी क्वेश्चन सोल्व होंगे। वहाँ पे डायरेक्टली पूछा जाता है कि किसी डिफरेंशियल इक्वेशन का यूनिक सोल्यूशन होगा या नहीं होगा, तब सिर्फ हम क्या चेक कर लेंगे कि Lipschitz condition को वो फंक्शन सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा, ठीक है। अब देखो सपोज कर लिया एफ कोई भी फंक्शन है डिफाइन किसी डोमेन डी पर। ये वाली चीज़ हम पहले पढ़ चुके हैं कि डोमेन क्या होती है, ओपन प्लस कनेक्टेड सेट। एक ऐसा सेट जो ओपन भी हो प्लस कनेक्टेड भी हो उसे हम डोमेन बोलते हैं। तो f कोई भी फंक्शन है जो डिफाइन है किसी डोमेन डी पे इन टी वाई प्लेन, ठीक है। यहाँ पर टू डी मतलब टू डायमेंशनल में वर्क कर रहे हैं हम यहाँ पर, तो टू डायमेंशनल प्लेन की बात की हुई है, ठीक है। तो हमने देखो मान लिया यहाँ पर हमारे पास ये टी वाई प्लेन है, इधर कोई भी डोमेन डी है, ठीक है। इस डोमेन डी पर एफ कोई भी फंक्शन है, ठीक है, जो डिफाइन है। If there exist a constant, अगर हमें एक ऐसा कांस्टेंट मिल जाए के ग्रेटर देन ज़ीरो जो कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा हो कि mod of f t comma y one minus f of t comma y two का mod is less than equals to k mod of y one minus y two. अब ये t y one t y two दो पॉइंट्स हैं, ये कैसे पॉइंट्स हैं, इस डोमेन के हर एक पॉइंट के लिए ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, ठीक है। इसमें से हमने कोई भी पॉइंट ले लिए, टी वाई वन लिया है एक पॉइंट, यहाँ पे टी वाई टू लिया है, ये तो हमने कोई दो आर्बिट्रेरी मेंबर ले लिए, पर ये वाली कंडीशन इस डोमेन के हर एक पॉइंट के लिए सेटिस्फाई होनी चाहिए, तब हम इस एफ फंक्शन को क्या बोल देंगे कि जो ये एफ फंक्शन है सेटिस्फाई कर रहा है किसको, Lipschitz condition को, ठीक है।
और जो ये के होगा उसको क्या बोलेंगे हम, जो ये के है ये कहलाएगा Lipschitz कांस्टेंट, ठीक है। आप दोबारा पढ़ते हैं इसकी क्या है। सपोज कर लिया एफ कोई भी फंक्शन है, डिफाइन है जो किसी डोमेन डी पर इन टी वाई प्लेन, ठीक है, डी टी वाई प्लेन में डी कोई भी डोमेन है उसके ऊपर, अ, एफ फंक्शन डिफाइन किया हुआ है। अगर हमें एक ऐसा कांस्टेंट के मिल जाता है, पॉजिटिव कांस्टेंट मिल जाता है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा हो। कंडीशन क्या है कि mod of f t comma y one minus f of t comma y two is less than equals to k mod of y one minus y two, ठीक है। इस कंडीशन को अगर फंक्शन एफ सेटिस्फाई कर गया, किन पॉइंट्स के लिए, डोमेन के हर दो पॉइंट्स, कौन से, t y one t y two, for every pair of points t y one and t y two in D, ठीक है। तो इस फंक्शन एफ को हम क्या बोल देंगे कि ये जो फंक्शन एफ है ये Lipschitz condition को सेटिस्फाई कर रहा है with respect to y, with respect to y बोलेंगे क्योंकि यहाँ पर y one y two change हो रहे हैं ना, तो with respect to y in domain D and constant k होगा जो उसे हम क्या कहेंगे, this is a Lipschitz constant, ठीक है। अगर देखो कोई फंक्शन Lipschitz condition को सेटिस्फाई कर रहा है किसी डोमेन डी में तो उसको लिखने का तरीका है, हम ऐसे लिख सकते हैं कि जो फंक्शन एफ है वो Lipschitz condition को सेटिस्फाई करे, लिप इन डी, ये वाली चीज़ बोल दो, या फिर ये बोल दो कि जो एफ है belongs to C lip in D, ये वाली चीज़ बोल दो, ठीक है। इनका मतलब ये है कि कोई फंक्शन एफ है वो Lipschitz condition को सेटिस्फाई कर रहा है किसी डोमेन डी के अंदर, ठीक है। अब देखो इसने क्या बोला है, नोट पढ़ो, if f belongs to lip in D then f is uniformly continuous in Y for each fixed t. अगर कोई फंक्शन Lipschitz condition को सेटिस्फाई कर रहा है तो वो कैसा हो जाएगा, यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस हो जाएगा। अब यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस कैसे हो जाएगा भाई, देखो यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस की डेफिनेशन क्या होती है, f is, f is uniformly continuous on D कब, if for for all epsilon greater than zero there exist delta greater than zero such that for all x y belongs to D with x minus y का मोड लेस देन डेल्टा हो तो क्या होना चाहिए कि f of x minus f of y का जो मोड होगा वो लेस देन एप्सिलॉन हो जाएगा, ठीक है। ये वाली चीज़ क्या होती है, uniform continuity की डेफिनेशन होती है। बट अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, तो देखो अब हमारे पास यहाँ पर टू डी में काम कर रहे हैं हम, ठीक है। यहाँ पर तो सिंगल एक्स वाई थी, यहाँ पर टू डायमेंशनल में वर्क कर रहे हैं और टी हमारे पास फिक्स्ड है।
अब हमें क्या दिखाना है कि जो फंक्शन Lipschitz condition को सेटिस्फाई कर रहा होगा वो यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस होगा, मतलब जो Lipschitz condition की इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा वो इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो इसमें क्या है कि एफ को यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस कब कहेंगे डोमेन पे, for all epsilon greater than zero there exist delta, हमें एक डेल्टा मिल जाए सच that this, ठीक है। अब हमने क्या किया, हम डेल्टा को चूज करके चल पड़े, हमने लेट कर लिया डेल्टा को क्या, epsilon by m such that कि ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। मीन्स यहाँ पे एक्स वाई था और यहाँ पर हम वाई वन वाई टू लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो हमने मान लिया कि y one minus y two का जो मोड है वो लेस देन है किससे, डेल्टा से। डेल्टा की वैल्यू क्या है, एप्सिलॉन बाई एम ले लो, एप्सिलॉन बाई के ले लो, ठीक है, एप्सिलॉन बाई के ले लो, क्योंकि यहाँ पर हम के लेकर चले ना, तो एप्सिलॉन बाई के ले लिया हमने, ठीक है। तो क्या होगा, यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस कब होगा, जब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हो तो ये भी सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो अब हम ये लेकर चलेंगे तो हमारे पास इसका मोड क्या आना चाहिए, लेस देन एप्सिलॉन आना चाहिए, ठीक है। बट बाय Lipschitz condition हमें क्या पता है कि mod of f t y one minus f t y two is less than k y one minus y two का मोड, ठीक है। इस वाली चीज़ को हमें पता है क्योंकि एफ क्या है, Lipschitz, मतलब Lipschitz condition को सेटिस्फाई कर रहा है। अब कंटिन्यूस दिखाना यूनिफॉर्मली, तो इसका mod less than epsilon by k है, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, which is less than k into y one minus y two delta, delta epsilon by k. तो के से के कैंसिल, हमारे पास क्या आ गया, f t y one minus f t y two का mod is less than epsilon. Means जब जब इन दो पॉइंट्स का डिफरेंस लेस देन था एप्सिलॉन से, तो इसकी, इसका डिफरेंस किससे कम आ गया, एप्सिलॉन से कम आ गया। अगर इसका डिफरेंस डेल्टा से कम था तो यहाँ से हमारे पास क्या हो गया, जो फंक्शन एफ है वो कैसा होगा, यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस हो गया। और हम ये लेकर चले थे कि फंक्शन एफ कैसा है, Lipschitz condition को सेटिस्फाई कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो एग्जाम्पल्स किस तरीके से।